Now we will see what are the emerging trends in early childhood education. These trends are emerging throughout the world. Her nation concerned है कि वो जो नई आने वाली सदियां हैं और नए आने वाला दौर है उसके लिए अपने बच्चों को तैयार करें। तो अब एक नई बात जो सबसे पहले सामने आई है, a new focus on phonics in literacy instruction. आपको याद होगा एक ज़माने में हम डिजिट्स या अल्फ़ाबेट्स पहले सिखाते थे, A B C D E, अलिफ बे ते से, ये सिखाया जाता था। लेकिन अब वो ये कहते हैं कि चूँकि हमारा जो ब्रेन है, छोटे बच्चे का जो ब्रेन है, वो एक वक्त में मुख्तलिफ़ चीज़ों को एक साथ जोड़ के एसोसिएट करके सीखता है, तो हम एक तरफ साउंड्स रखते हैं और दूसरी तरफ उस साउंड से रिलेटेड पिक्चर या इमेज या जो नेचुरल ऑब्जेक्ट है उसको सामने रखते हैं। जैसे अब हम ए को कहेंगे आ, बी बा, ख, द, तो हम साउंड्स पे बात करेंगे। इसी तरह अरेबिक है, उर्दू है, वहाँ भी हम साउंड्स पे बात करेंगे, फोनेम्स पे बात करेंगे और फोनिक्स पे। फोनेम्स में ये है कि आप सिर्फ आवाज़ों के साथ बच्चों पे काम करते हैं, उनको शुरू में सिर्फ आवाज़ें सिखाई जाती हैं, अल्फ़ाबेट्स नहीं सिखाए जाते। लेकिन फोनिक्स में हम उसके साथ पिक्चर भी रखते हैं, ब बॉल, द डॉग, ख कैट। तो हम क्या करते हैं, एक तरफ हमारे पास डिजिट्स हैं या अल्फ़ाबेट्स हैं और उनसे रिलेटेड जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो एक ही वक्त में प्रेजेंट किए जाते हैं ताकि उनका इमेज जो है वो कंसोलिडेटेड बने। अब इससे क्या फ़र्क पड़ता है? इससे फ़र्क ये पड़ता है कि हमारी जो न्यूरोलॉजी न्यूरोलॉजिकल डेवलपमेंट है वो बहुत बेहतर होती है, बजाय इसके कि क्योंकि आप देखिए एक हमने हमारे जो एस एल ओज होते हैं या हमारी सोलो टेक्सोनोमी है, सोलो टेक्सोनोमी हमें ये बताने की कोशिश करती है कि आप शुरू में आपका बच्चा एक यूनिलेटरल या एक सिंगल कॉन्सेप्ट सीखता है, फिर वो एक से दो कॉन्सेप्ट सीखता है और फिर वो उन दो के एक से ज़्यादा कॉन्सेप्ट्स को रिलेट करता है, यानी रिलेशन, और आखिर में वो एक्सटेंडेड और एब्स्ट्रैक्ट पे जाता है जहाँ वो क्रिटिकली भी सोच सकता है और एक्सटेंडेडली भी सोच सकता है। तो हम समझते हैं कि जब मुख्तलिफ़ चीज़ों को एक साथ पेश करके एक कॉम्पैक्ट इमेज बनाया जाएगा तो वो ना सिर्फ एक से ज़्यादा चीज़ों को एक वक्त में सीखेगा बल्कि उनका रिलेशनशिप डेवलप करना भी सीखेगा और उसकी क्रिएटिविटी में इजाफ़ा होगा। अगला ट्रेंड क्या है कि बच्चे को क्लासरूम में नहीं, नेचर के साथ सिखाया जाए, उसको नेचर के करीब लाया जाए। अभी हम बात करेंगे आगे मज़ीद कि कैसे नेचर के करीब हम उसको ला सकते हैं। How does it affect early childhood education? अभी हमने बात भी की थी कि बच्चे जो हैं वो किताब से कम सीखते हैं, वो टेक्नोलॉजी से कम सीखते हैं, वो सबसे ज़्यादा सीखते हैं अपनी फाइव सेंसेस से किए गए तजुर्बात से, अपनी आंखें इस्तेमाल करके, अपने हाथ इस्तेमाल करके, सूंघ के, टच करके वो ज़्यादा सीखते हैं, क्योंकि वो उनके बिल्कुल पर्सनल एक्सपीरियंसेस होते हैं और वो उनकी ज़िंदगी का हमेशा के लिए हिस्सा बनते हैं। तो दुनिया के अंदर बहुत सी नई नई चीज़ें आ रही हैं, जैसे हमने अर्ज़ किया लैंग्वेजेस के लिए आप वो कहते हैं कि जी आप फोनिक्स को यूज़ करें, मैथमेटिक्स के लिए वो कहते हैं कि जी आप रियल ऑब्जेक्ट को उनके सामने रखें और वहीं से उनको एडिशन और सब्ट्रैक्शन के असूल सिखाएं। और इसके साथ ही अगला जो हमारा कॉन्सेप्ट है फॉरेस्ट स्कूल्स का, वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। एक हम आपको वीडियो भी ऑफ़र करेंगे जो आप देखेंगे। यहाँ पे आप देखिए कि बच्चे जंगल में पढ़ रहे हैं, ये वहाँ पे किसी एक दिन के ट्रिप पे नहीं गए, बल्कि इनका स्कूल ही जंगल में है, इसीलिए इसको फॉरेस्ट स्कूल कहा जाता है, क्योंकि वो समझते हैं वो नेचर में रहेंगे, नेचर से करीब रहेंगे, अर्थ की ओनरशिप लेंगे, ज़मीन के साथ उनकी हम आहंगी पैदा होगी, वो नेचर के कॉन्सेप्ट्स को समझेंगे। साथ में आपको ये समझ आ रही है कि वो सारा दिन खेलें कूदेंगे नहीं। यहाँ उन्होंने कुछ ऐसी लिस्ट दी हुई हैं, कुछ ख़ास तरह के पौधे भी हैं, उनके नाम हैं, पत्तों के नाम हैं, पत्तों की कैटेगरीज़ हैं, जानवरों के नाम हैं, उनकी कैटेगरीज़ हैं, उनकी स्पीशीज़ हैं, सब कुछ मेंशन है। लेकिन करने वाले क्या है, वो उनको ढूंढेंगे, हाथ लगाएंगे, पकड़ेंगे, पत्ते तोड़ेंगे, जानवर लेके आएंगे, छोटे छोटे बर्ड्स जो होते हैं, जो बटरफ्लाइज होती हैं, इस तरह की छोटी चीज़ें जिनको वो टच कर सकते होंगे उनको लाएंगे और ख़ुद मैग्नीफाइंग ग्लास जहाँ मौजूद है उससे देख के उन तस्वीरों के साथ हम आहंग करेंगे। और वो जो हमने वहाँ पे फोनिक का कॉन्सेप्ट लैंग्वेज के लिए लिया, साइंस में ये कॉन्सेप्ट वही है कि इमेज भी साथ होगा, ऑब्जेक्ट भी साथ होगा और आपके जो उसका वर्ड्स हैं वो भी आपके पास होंगे। तो सिर्फ जंगल में पौधों और जानवरों के बारे में नहीं सीखा जाता, जब ग्रुप में काम किया जाता है, बच्चे टीम्स के साथ काम करते हैं, तो उनकी सोशल डेवलपमेंट भी होती है। जब वो मिट्टी में रहते हैं वो स्ट्रगल भी सीखते हैं और उनकी इमोशनल डेवलपमेंट भी होती है। और फिर जब वो मुख्तलिफ़ चीज़ों का मुशाहिदा करते हैं, ऑब्ज़र्व करते हैं, तो उनकी कॉग्निटिव डेवलपमेंट भी होती है।